हलो फ्रेंड जैमा तदी फ्रेंड आदे के चार पांच साल के बच्ची के लिए मैं आपको यह बेबी बूट बनाना बताऊंगी बहुत ही इजी स्टैप में तो बहुत ही जल्दी भी बन जाता है बहुत ही सुन्दर लगता है बच्ची के पैर पे पैना हुआ इस तरीके से आए गाए तो चलिए फ्रेंड इसको बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम फंदे डालेंगे डिजाइनर ऐसे एक साइड आप डबल कर लेजिए धागा और एक साइड सिंगल अब यहीं से हमें एक नोट ऐसे लगा लेंगे एक फंदा हमारा है बन गया दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ऐसे आप यहां पे 37 फंदे डालेजिए फंदे उपर से हम यहां पे से में डालेंगे अगर आपको इसकी लेंथ बढ़ाने है तो यहां से यहां तक की लेंथ बढ़ेगी यह जो मैंने एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस धरियां बनाई यहां पे बारा चौदा ऐसे बढ़ा सकते हैं चोटे के लिए बन हम सिलाई में काम करेंगे इससे तो ऐसे इसको होल्ड करके आप यहां पे रख सकते हैं ऐसे बांद के आकि खुल लेना अब पहली स्लाई देखिए थर्टी नाइन हंड़ों की पहली स्लाई तो पहला फंदा भी हम बनाएंगे प्यूरी स्लाई यह पहली हम उल्टी उल्टी बना देंगे पूरी स्लाई में बना लेते हूं फिर दिखाते हूं अब देखिए सीधी स्लाई पे हमने पहला फंदा स्लिप करा एक फंदा सीधा एक उल्टे काई बॉर्डर बनाएंगे बारा स्लाईयों का हमें बॉर्डर बनाएंगे सीधी स्लाई पे जैसे फंदे है वैसे जो फंदा जैसा दिखेगा उल्टी स्लाई पे उसको हम वैसे ही बनाएंगे सीधी स्लाई पे जो उल्टा है उल्टी स्लाई पे सीधा हो जाएगा बस इतना सा फर्क आएगा और जो उल्टा है उसीधा जो सीधा है उल्टा पूरी स्लाई में बना लेते हूं फिर उल्टी दिखाते हूं अब उल्टी स्लाई पे देखिए पहला फंदा हमने स्लिप करा इसको हमने सीधा बनाया ए उल्टा ए सीधा पूरी स्लाई इसकी हम ऐसे बना देंगे एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा सीधा तो बारा स्लाइब बना लीजिए फिर उल्टी स्लाइब से हम यहां पर दूसरा कलर जोइंट करेंगे यहां पर उल्टी स्लाइब से बनाएंगे फिर सीधी पर हम उल्टा उल्टा बनाएंगे तो एक दो तीन चार धरियां इसकी बनाएंगे फिर यह बारा स्लाइब फिर चा संदर बॉर्डर बन के आता है स्टेचेवल तो इतना बना लेजिए अब देखिए फ्रेंड यहां तक बना दिया मैंने एक दो तीन चार धारिया एक तो तीन धारिया एक अब हम दोनों साइड एडी बनाएंगे तो मैं बहुत ही जी तरीके से आपको एडी बनाना बताऊंग तो एडी हम जो हमारा बेस कलर है उसी से बनाएंगे तो देखिए दस पंदों पे हम एडी बनाएंगे इसे दो तीन इदागा हम आगे तक लेके जाएंगे चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, और यह दस यहाँ पे यह दागा छोड़ देंगे और यहीं से हम पीछे मुड़ेंगे अब देखिए ऐसे दागा भी करेंगे और दस दागा यहाँ पे बना देंगे मतलब 20 स्लाइएं बनाएंगे इस एक ही कलर के एक दागा हमारी बनेगी यह वाला सीधा अब फिर से चैला फंदा स्लिप करा और पूरी स्लाइए उल्टी-उल्टी बना देगे दोनों स्लाइएं हम मुल्टी-उल्टी बनाएंगे तो हमारा यह दारियां बनती जाएंगे फिर यहीं से फिर पल्टा ऐसे दो दारियां बन गई तो ऐसे मैं दस दारियां यहां पर बना लेती हूं फिर दिखाते हूं लास्ट वाला फंदय से सीधा अब देखे फ्रेंट यह मैंने बना ली दस दारियां अब हम मुल्टी स्लाइए बंद करतेंगे इन फंदों को दस अब पहला फंदय से स्लिप करां यह बनाया पीछे वाला उपर से उतार दिया है दो तीन चार पांच चे साथ आठ नौ नौ फंदय हमने बंद कर लिये अब देखे यह फंदय हम ऐसे ही रखेंगे इस पर और यहां से नौ फंदय उठाएंगे एक तो पहले पाए एक दो होगी हमार पास दस फंदय पूरे करेंगे तीन चार यह जो चेन चेन बनी हुए आती है इसी से उठाएंगे पांच छे साथ आत आत नौ अरे एक यहां गैप में ऐसे उठा लेंगे एक फंदा अब पूरी स्लाई हम ऐसे उल्टी उल्टी बना लेंगे और दूसरी साइड भी ऐसे ही दस फंदों पे हम एडी बनाएंगे जैसे यह वाली एडी बनेगे यहां पे हमारी बैसी एक एडी हम यहां भी बनाएंगे तो यह पूरी स्लाई हम ऐसे बना देंगे और दस पंदों को फिर से दस धारियां उल्टी उल्टी बनाएंगे 20 लाईयां और फिर उन्हें फंदों को उपर से बंद कर देंगे और साइड मैं से उठाके तो हमारी एड़ी बन जाएगी खुड़ ऐसा दिखा देती हुए आपे देखे पूरी स्लाई हमने बना लिए अब देखे अब दागा आगे लाएंगे और दस पंदे ही बनाएंगे दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ और लास्ट का फंदा हम सीधा बनाएंगे तस अब यहीं से पल्टेंगे अब इनी दस पंदों को बना लोगे फिर आगे का दिखाते हूं पहले बना लेते हूं उसके बाद जो हमने एक एक धारी का डिजाइन ने बनाया वो बनाएंगे हम पांच इंज तक यहां से आगे फिर अब देखें फ्रेंट यहां तक बना लिया वैने तो अब यही एक दारी इसकी एक इसकी पाँच इंच तक वनाएंगे यहां से आगे पाँच इंच बनाएंगे फिर हम पंजा बनाएंगे तो यह दागा हम यहा लेके आये थे अब इसी दागे को हम थोड़ा से लंबा करके यहां से बनाना स्टार्ट करतेंगे अब एक धारी हम इसकी और एक इसकी दोनों धारी हैं से बनाते जाएंगे तो फिर मैं आके दिखाती हूं आपको कितनी धारी हमारी बनके आई हैं यह और पांच इंच तक बनाएंगे हम चार पांच नमबर साइज के रिए पांच छे नमबर साइज को आराम से आजाएगा यह वाली सॉक्स थोड़ी स्टैचेबल होती है तो खिच भी जाती है अगर छोटा पाउं पैने तो थोड़ा एक सिकुड जाती है और ज़ा बड़ा पैर पैने तो फुरी लंबी हो जाती है तो इस तर अब भी नहीं बढ़ता है तो मैं आपको बनाना बताऊंगे आगे पांच इंच तक आप इसकी लेंद कर लेजिए और फिर आपको पंजा बनाना बताऊंगे अब यहां से हमें यहां से लागा आगे करके उल्टा-उल्टा बनाएंगे एक-एक धारिया पैसे बना फिर दिखाती हूँ मैं आपको अब देखिए फ्रेंड इसकी लेंद मैंने कंप्लीट कर ली यहां से हम इसकी लेंद नापेंगे देखिए पांच इंच अभी स्टैचे बलाए तो पांच इंच मैंने इसकी लेंद बना ली है अब हम यहां पर मैंने दो धरिया एक जैसी ब पंजा बनाएंगे अब तो इस तरीके से हमें दोकाइक कर देंगे पूरी स्लाई में उल्टी स्लाई हम पूरी उल्टी बनाएंगे अब श्लाई में पूरी उल्टी बना लेते हूँ अगली सीधी पर दिखाते हूँ अब उल्टी श्लाई बनाने के बाद ये वाली स्लाई हम पूरी ऐसे बनाएंगे एक धारी इने फंदों की इसके बाद उल्टी स्लाई पूरी उल्टी फिर अगली सीधी पर फिर दिखाते हूं मैं आपको अब फिर से हमने दो का एक करना है उल्टी स्लाई बनाने के बाद पहला फंदा ऐसे स्लिप करा धागे आगे करा और ऐसे सभी फंदों का हम दो का एक कर देंगे यह वाला उल्टा बना के इस सीधा बना देंगे अब उल्टी सलाई हम पूरी उल्टी बना देंगे उल्टी सलाई पे हमने कुछने करना है इसे सभी फंदों का हमने उल्टा बना देना है अब हम सीधी सलाई पे आगे तो यह जो हमारा पहला फंदा है इसके उपर हमने सभी फंदे ऐसे गिरा देने है अब इस वाले फंदे को एक वार फिर हम ऐसे बना देंगे और यहां से धागा काट देंगे दागा काटके इसके अंदर से देखे एक वर ऐसे गुमाया फिर एक वर फिर गुमाएंगे दो बर ऐसे इसको टाइट कर देंगे तो यहां से हमारे भूटकी से इस तरीके से आएगी फिर तो अब मैं सिलना बताती हूँ यह जो धागा बच्चा है किसी को खोलेंगे हम पहले ऐसे और एक नोट यहां पर टाइट से लगा देंगे और एक धागा काट देंगे यहां से अब देखिए इसको उल्टा करेंगे ऐसे और ऐसे इसको सिलेंगे यह देखिए थोड़ा समय दिखा देती हूँ आपको यहां पर हमने दो तीन वार अच्छे से टांका लगा देना है ताकि खुले ना अब जो एक एक कैसे चोटी चोटी बने भी दिख रही है बस इसी चोटी को हमने सिलते जाना है पूरे राउंड में हम ऐसे सिल देंगे नीचे तक एक कलर से कलर आप ऐसे मिलाते जाईए और इसको सिलते जाईए अब एदे की ऐसे अब ऐसे यहां तक सिल लेजे इसको और इस दागे के साथ इसको जॉइंट कर लेजे बस ऐसे सीधा सिलना है फिर मैं आपको सीधा करके दिखा देखा देखिए अब देखिए यहां तक सिलने के बाद फिर यह जो दागा है इससे हम इसको टाइट आम पर लगा देंगे ऐसे दो तिन वार अच्छे से बंद करके फिर इसको काट देंगे यहां से अब मैं सीधा करके दिखाते हूं आपको फ्रैंडे बहुत ही सुन्दर बहुत ही जल्दी बन जाता है देखिए तो इस तरीके से आप भी बनाए और अपने बेबी को बनाए बहुत ही सुन्दर तो फ्रैंड आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना शेयर करना और सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को थेंक यू कर दो